GTA Normal San Andreas Android को खेल रहे हो, अगर आपने ModPack को इंस्टॉल नहीं किया है, अपने फोन में कमपारेशन देख सकते हो, तो यही यह वीडियो है, जहापे आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं ModPack ना कि कमपारेशन दिखा रहा हूँ, बलकि इस वीडियो के अंदर पूरा आपको ModPack प्रोवाइड करने वाला हूँ, इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखाने वाला हूँ, और उसके अलावा हम सिस्टम रिक्वार्मेंट्स और फीटर्स के बारे में बात करने वाले है, गेम प्ले आपके सामने है, पूरा गेम आपका चेंज होने वाला है, और उसके यहाँ पर इस वाले गेम के अंदर अल्मोस्ट सारी वेकल्स को चेंज कर दिया गया है, जो कि बहुत बड़ा पॉइंट है इस वाले ModPack का, और उसके अलावा सिस्टम रिक्वार्मेंट्स अगर आप अपने पोन के वाले पर अपनी स्क्रीन पर देखोगे, तो मिनीमम रि अच्छे से चलाने में आपकी help करेगी, इससे नीचे आपका Android device है, तो मैं suggest करूँगा फिर भी आप इसको install कर सकते हो, बड़ थोड़ा lag आपको देखने के लिए मिल सकते हो, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो Android 12 से लेकर के Android 14, 15 का जो process होता है थोड़ा different होता है, क्य वीडियो का link में आपको नीचे discussion में provide कर रहा हूं, इस वीडियो को देख करके आप अपनी game को install कर सकते हो, यहाँ पर कोई problem नी आने वाली है, क्योंकि इस वाले mode pack के अंदर यहाँ पर जो graphics आपको देखने के लिए मिलने वाले ना, वो ultra pro max वाले graphics देखने के लिए मिल तो यहाँ पर इस वाले mode pack को आप ट्राइ कर सकते हो, और features आप अपनी screen पर देख सकते हो, यह features आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, इस वाले mode pack के अंदर जिसमें आपको नए graphics देखने के लिए मिल जाएंगे, टेक्षर देखने के लिए मिल जाएंगे, replaced almost all vehicle in the mode pack जो क इसके अलाबा इतनी सारी चीज़े आप मिल ही रही है आप सभी लोगों को, तो यहाँ पर अफकोर्स आप सारे लोग इसको डाउनट करना चाहोगे, बट, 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 when it comes to installation process, मैं हमेश्या सब लोगों को request करता हूँ, कि installation process ऐसा होना चाहिए, जहाँ पर installation process आप notification call पर नहीं किया है, तो कल लीजे क्योंकि यही वो channel है, जहाँ पर आपको वो सब कुछ मिलेगा, जो आप हमेश्या से लेना चाहते थे, और लेना चाहोगे आगे भी जागे, इसके अलाबा हमारा telegram channel को अगर आपने check out नहीं किया है, तो उसको भी आप check out कर सकते हो, क्यों में दिया है, वासे चाहिए आप check out कर लो, यह वाले modpack के अंदर जिसा मैंने बता दिया है, almost आपको हर एक vehicle change देखने के लिए मिल जाएगी, majority of vehicle GTA 5 से इंपोर्ट करी गई आपे, और GTA 5 की cards ही आपको आपको जादा तर देखने के लिए मिलने वाली है, close scripts भी मैं आपको provide कर दूँगा, और उसके अलावा पूरा modpack आप ही का यह होने वाला है, अब से आप जाके इसको पूरा download कर सकते हो, make sure to watch the installation process, और मुझे comment section में बताईए अपना feedback और अपना यहाँ पे और चीजे क्या इसमें एड कनी चाहिए in future, इसके अलावा आगे जाकर के, अगर आप चाह helpful लगे, of course, subscribe पर के, bell notification को all पे करना ना भूले, जाता हम next video में, thank you so much, starting now